नेशुल्ख मेडिकल कैम्प का आयोजन रविवार को पचंबा रोड स्थथ सिटी केर हॉस्पिटल में किया गया मौके पर सैक्रो लोगों ने नेशुल्ख जांशिवर का लाब उठाया जुसमें की अपेंडिक्स, हर्णिया एवं हाइड्रोसील की जांच की गई हॉस्पिटल के प्रबंधक डॉक्टर समीर राज चौधरी ने बताया कि जांशिवर के दौरान मरीजों को नेशुल्ख जांच वा दवाईयां उपलब्द कराई गई है उन्होंने यह भी बताया कि सबसे जादा मरीज अपेंडिक्स के पाए गए है मरीजों को पेट दर्ध के शिकायत रहने की वज़ा से वा इस कैम्प में आये थे लेकिन सामान या पेट दर्ध के जगह एपेंडिक्स का दर्ध हो रहा था जो की हमारे माध्यम से मरीजों को बताया गया कैंप में रजिस्टर जिन मरीजों को ओपरेशन और इलाज की ज़रूरत है उनका ओपरेशन बिना किसी लाफ के आगे समय में किया जाएगा बाहर से आये हुए विशेसग्य डॉक्टरों के साथ गिरडे के वरिष्ट सर्जन डॉक्टर एस्बी चौधरी के द्वारा मरीजों का इलाज किया गया अजबाबत डॉक्टर समीर राज चौधरी ने यह भी बताया कि इस प्रकार का कैम्प सिटी केर होस्पिटल के प्रांगण में निरंतन लगाया जाएगा असी कड़ी में उन्होंने आने वाले 13 नवंबर 2021 को नेशुल कैम्प करने की बात कही ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस कैम्प से लाभानवित हो सके अभी तक रेजिस्ट्रेशन सो से उपर लोगों ने करा लिया है और अभी भी इलाज चल रहा है लोगों का देखने में यह आ रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लेम सबसे ज़्यादा आ रहा है आपका अपेंडिक्स के केसेज में लोगों को लग रहा है कि मुझे नॉर्मल पेट दर्द है बट जब उनकी जांच हो रही है और जब उनका अल्टरसांड रिपोर्ट आ रहा है तो वो अपेंडिक्स निकल रहा है तो यह बड़ा गंभीर बात है लोगों को इस पर गंभीरता से सोचने और विचाडने का जरूरत है उसके साथ-साथ आज हम लोगों ने निशुल्क दवाईयों का भी वितरन किया जांच भी निशुल्क किया और लोगों ने इसको बहुत अच्छे से अप्रिशेट भी किया इसी तरह का CityCare Hospital आयोजन करता रहेगा, आप सभी का साथ और समर्थन इसी तरह से मिलते रहे और आप लोग को लाब पहुचाने के लिए CityCare Hospital हमेशा तक पर है